हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से एक रियल केस मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं कि 15 साल से IBS से शिकार एक व्यक्ति ने कैसे अपने IBS को पूरी तरह से नॉर्मल किया, जो अपने डे टू डे लाइफ के अंदर जो कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी की प्रैक्टिस करके अपने आप को पूरी तरह से ठीक किया। इसको पूरा बहुत अच्छे से समझिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूं। ये जो व्यक्ति है ये 35 ईयर ओल्ड के हैं और पिछले 15 सालों से, मतलब at the age of 20 year इनको ये स्टार्ट हुआ, IBS जो स्टार्ट हुआ, और पिछले 15 सालों में इन्होंने अलग-अलग प्रकार के बहुत सारे ट्रीटमेंट इन्होंने यूज़ किए जिसके अंदर इनको प्रॉपर जो रिलीफ है वो नहीं मिला। फिर इन्होंने साल डेढ़ साल पहले इन्होंने कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी उसकी प्रैक्टिसेस स्टार्ट किया। बेसिकली इनको जो सिम्टम फील होते थे वो सिम्टम्स क्या रहते थे कि पेट के अंदर इनके मरोड़े से आते रहते थे, पेट के अंदर कभी गैस बन जाती थी, कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता था, लूज मोशंस लगने लग जाते थे, कहीं पर भी जाने की कहीं पर भी बात होती तो उससे पहले ही पेट इनका गुड़गुड़ करने लग जाता था और घंटों इनको जो टॉयलेट है उसके अंदर स्पेंड करना पड़ता था। टॉयलेट के अंदर भी कई बार म्यूकस है वो रिलीज होने लग जाता था। मतलब कुछ भी खाते तो जो पेट है वो उसको प्रॉपरली तरीके से पचा नहीं पाता था, उसके साथ में नॉर्मल नहीं हो पाता था। तो इनको ये सिम्टम्स पिछले 10-15 सालों से लगातार फील हो रहे थे। अच्छा, ये जो सिम्टम्स है इनके लिए इन्होंने जो इन्वेस्टिगेशंस है, इन्होंने जो इन्वेस्टिगेशंस है, इन्होंने जो जांचें हैं वो पेट से रिलेटेड सारी करवा ली। इन्होंने एंडोस्कोपी भी करवा लिया, इन्होंने यूएसजी भी करवा लिया, इन्होंने एलएफटी, आरएफटी, जो सीटी, जो कुछ भी हो सकता है एब्डोमेन से रिलेटेड, वो सारे इन्वेस्टिगेशंस इन्होंने करवा लिए। और एक बार नहीं कई बार इन्वेस्टिगेशंस करवा चुके थे, फिर भी पेट है कि मान ही नहीं रहा। कभी उसमें गैस बढ़ जाती है, कभी उसमें कॉन्स्टिपेशन होने लग जाता है, कभी एसिडिटी होने लग जाता है। ऐसा लगता है जैसे खाना अंदर गया नहीं कि पेट बस तेजी से काम करना शुरू कर देता है। तो उसके कारण इनको बड़ी दिक्कत हो रही थी। तो ये जो इन्वेस्टिगेशन है, ये सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन इनके क्या थे, नॉर्मल थे। कई बार ये इन्वेस्टिगेशंस हो चुके और ये सारे इन्वेस्टिगेशंस इनके क्या थे, नॉर्मल थे। अच्छा, इन्वेस्टिगेशन जब हमारे नॉर्मल होते हैं तो बेसिकली ये जो प्रॉब्लम है ये एनाटॉमिकल प्रॉब्लम नहीं है। मतलब ये जो IBS के जो सिम्टम्स हमें फील हो रहे हैं, जो एब्डोमेन से रिलेटेड जो सिम्टम्स फील हो रहे हैं, मतलब जो गैस बन रही है या एसिड सिक्रेशन बढ़ रहा है या लूज मोशंस लग रहे हैं या फिर जो कॉन्स्टिपेशन हो रहा है या पेट के अंदर जो गुड़गुड़ फील होती रहती है या फिर जो क्रैम्प्स आते रहते हैं, ये जो सिम्टम्स है, सिम्टम्स तो फील हो रहे हैं, लेकिन इन सिम्टम्स का जो कारण है वो पेट ना होके कुछ और है। अच्छा, वो कारण क्या है? वो कारण है हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, हमारा जो एएनएस है। अगर हमारा एएनएस एबनॉर्मली स्टिमुलेट होता है तो हमारी बॉडी के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग प्रकार के सिम्टम्स फील होते हैं। कुछ लोगों को पेट से रिलेटेड होते हैं, कुछ लोगों को सीने से रिलेटेड होते हैं, कुछ लोगों के सांस से रिलेटेड होते हैं, कुछ लोगों के चेस्ट से रिलेटेड कंप्लेन्स है वो उनको फील होती है। तो यहाँ पर इनके क्या गड़बड़ हो रही थी, बेसिकली ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जो है वो एबनॉर्मली स्टिमुलेट हो रहा था, जिसके कारण इनको क्या सिम्टम्स फील हो रहे थे, IBS के सिम्टम्स फील हो रहे थे। अच्छा, एएनएस जो है वो क्यों गड़बड़ करता है दोस्तों? एएनएस तब गड़बड़ करता है जब हम किसी भी प्रकार का जो साइकोलॉजिकल इश्यूज है, उससे हम गुजर रहे हों, साइकोलॉजिकल इश्यूज के अंदर जैसे एंजाइटी है, उससे जब हम गुजर रहे हैं, हमारे दिमाग में लगातार overthinking चलती रहती है, negativethinking चलती रहती है, हमारा जो दिमाग है वो शांत नहीं हो पा रहा, दिमाग में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कंटिन्यूअस जब नेगेटिव चलता रहता है तो उसके कारण हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो माइंड है वो रिलैक्स नहीं हो पा रहा। अब जब माइंड रिलैक्स नहीं हो पाता तो हमारा जो माइंड है वो कंटिन्यूसली ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस में चला जाता है और उस ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से हमारी बॉडी के अंदर केमिकल इंबैलेंसिंग होती है और उसी की वजह से हमारा एएनएस गड़बड़ करता है और उसके कारण हमें IBS के सिम्टम्स फील होते हैं। तो उन्होंने IBS के लिए जो ट्रीटमेंट लेने थे, जो भी पेट से रिलेटेड वो सारे ट्रीटमेंट लेते हैं, लेकिन उनसे उनको कोई खास रिलीफ नहीं मिला। फिर उसके बाद में उन्होंने CBT के ऊपर वर्कअप स्टार्ट किया, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी पे वर्कअप स्टार्ट किया। अच्छा, ये किस तरह से उन्होंने किया वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। बेसिकली सबसे पहले तो उनको ये इंसाइट बहुत अच्छे से डेवलप हुई कि सर इन्वेस्टिगेशन सारे नॉर्मल है, जांचें सारी नॉर्मल है, और ये भी बात सही है कि सर मेरे दिमाग के अंदर हर वक्त कुछ ना कुछ नेगेटिविटी चलती रहती है। अब जब आपके दिमाग में हर वक्त नेगेटिविटी चलती रहती है, नकारात्मकता चलती रहती है, कुछ ना कुछ नेगेटिव थॉट चलता रहता है, आपका ब्रेन कंटिन्यूसली काम करता रहता है, तो उसके कारण हमारा एएनएस गड़बड़ होता है और उसके कारण हमें क्या होते हैं, सिम्टम्स फील होते हैं। तो यहां पर अगर हम चाहते हैं कि हम इस चीज से परमानेंटली बाहर निकले, अगर इस IBS से परमानेंटली फ्री होना है, तो हमें IBS का जो रूट है, जो इसकी जड़ है, उसको ठीक करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर इसका रूट ठीक नहीं होगा, जैसे मान लीजिए कि किसी को सामान्यतः फीवर होता है, बुखार होता है, अगर वो बुखार को कम करने के लिए खाली पैरासिटामोल ले लेता है तो उसको फिर से फीवर आने लग जाता है, क्योंकि फीवर जो है वो एक सिम्टम है और पैरासिटामोल क्या करती है, आपके फीवर के सिम्टम को कम कर देती है। लेकिन मान लीजिए कि अगर वो फीवर मलेरिया का है तो आपको साथ में क्या यूज करना पड़ेगा, एंटी मलेरियल भी यूज करना पड़ेगा। मतलब फीवर का जो कॉज है उस कॉज को भी आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक करना पड़ेगा, तभी आपका फीवर पूरी तरह से नॉर्मल हो पाएगा। उसी तरह से जो IBS है उसका जो रूट है, बेसिकली इनके क्या साइकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट रह रहा था, इनके किस प्रकार की नेगेटिव थॉट चलती थी। बेसिकली दोस्तों इनके साथ में क्या प्रॉब्लम हो रही थी कि ये किसी भी मंदिर के आगे से गुजरते तो इनके मन में एक डाउट क्रिएट होता है कि भाई मैं मंदिर के आगे से गुजर रहा हूं तो मैंने भगवान की जय नहीं बोली। अच्छा, भगवान की जय नहीं बोली तो भगवान नाराज हो जाएंगे। तो फिर ये क्या करते हैं कि मंदिर के अंदर जाते और वहां जाकर फिर ये क्या बोलते, जय बोलते। अब मान लीजिए कि इन्होंने हनुमान जी के आगे जय बोल दिया तो दिमाग में ख्याल आता कि मैंने हनुमान जी के आगे तो बोल दिया, अब हनुमान जी तो ठीक है खुश हो गए, लेकिन हनुमान जी के आगे जय बोलने से गणेश जी नाराज हो गए होंगे। तो फिर ये आसपास फिर गणेश जी का मंदिर ढूंढते और फिर वहां जाकर जय बोलते। गणेश जी के आगे जय बोल दिया तो फिर उनको ये रहता कि नहीं गणेश जी के आगे तो बोल दिया, बाकी जो देवता वो नाराज हो गए होंगे। तो फिर ये शिव जी के मंदिर में जाते, शिव जी से फिर ये कृष्ण जी के मंदिर में जाते। इस तरह से इनका पूरा का पूरा जो दिन है इसी प्रक्रिया में गुजरता रहता। और इसी से डर के कि मतलब इसके अंदर इनका पूरा दिन इतना ज़्यादा एग्जॉस्ट हो रहा है कि कभी ये हनुमान जी के मंदिर जा रहे हैं, कभी ये गणेश जी के मंदिर में जा रहे हैं, कभी ये शिव जी के मंदिर में जा रहे हैं। तो यहाँ पर जाने से इनका पूरा का पूरा जो दिन है वो ख़राब होता है। तो कई बार ये ये कोशिश करते कि अगर इनको पता चल जाता है कि किसी गली के अंदर, किसी मोहल्ले के अंदर कोई मंदिर है या कोई तस्वीर है, तो ये उस गली के अंदर जाते ही नहीं। वहाँ से इन्होंने एस्केप करना शुरू कर दिया। और दोस्तों मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपको ये एक्सप्लेन किया है कि जो एस्केपिज्म है वो हमारे जो दिमाग के अंदर जो थॉट आती है, जो ऑब्सेशंस आते हैं, उनको और ज़्यादा मजबूत बना देते हैं। जो नेगेटिव थॉट्स आती है वो और ज़्यादा मजबूत हो जाती है, क्योंकि आप कंटिन्यूसली क्या कर रहे हो, इन थॉट्स के ऊपर एक्ट किए जा रहे हो। और थॉट्स के ऊपर ये जो एक्शंस है, आप जो एस्केप कर रहे हो, एस्केपिज्म से आप कभी भी रियलिटी तक नहीं पहुंच पाते। आप एस्केपिज्म के कारण रियलिटी से बहुत ज़्यादा दूर हो जाते हो। तो इन्होंने एस्केप करना जैसे स्टार्ट किया, इनके दिमाग में ये थॉट और ज़्यादा मजबूत होने लग गए। धीरे धीरे इनका जो कंफर्ट जोन है वो और ज़्यादा सीमित होने लग गया। कंफर्ट जोन बना और वो धीरे धीरे छोटा होने लग गया। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह, किसी ना किसी गली, किसी ना किसी मोहल्ले में के अंदर कोई ना कोई तस्वीर या कोई ना कोई फोटो या कोई ना कोई मंदिर तो इनको दिख ही जाता, और वहां पर फिर इनको बड़ी गड़बड़ होती है। और जैसे ही यहाँ पर ये थॉट वाला मामला इनका उलझता, इनका पेट गड़बड़ होने लग जाता, और पेट गड़बड़ होते फिर ये आसपास टॉयलेट ढूंढते और वहां से फिर से गंदगी का ख्याल और आता, और वहां ये लगता कि शायद इस गंदगी की वजह से भगवान और नाराज हो गए, क्योंकि मेरे को मंदिर जाना था, मेरे को उनकी जय बुलानी थी। तो इसी तरह से पूरे दिन इनके दिमाग के अंदर ये थॉट चलते रहते और इसी थॉट की वजह से जो एएनएस गड़बड़ होता और उसकी वजह से क्या हो रहा था, जो IBS के सिम्टम्स क्रिएट हो रहे थे। तो इन्होंने इसके ऊपर जो CBT का वर्कअप किस तरह से स्टार्ट किया, दोस्तों कोई भी जो हमारे दिमाग में थॉट आती है, कोई भी हमारे दिमाग के अंदर विचार आता है, वो जो विचार है वो सही है या नहीं है, इसको हमें बार-बार क्या करना पड़ता है, वैलिडेट करना पड़ता है, डिस्प्यूट करना पड़ता है। CBT की बेसिकली प्रैक्टिसेस के अंदर क्या होता है कि जो रियलिटी है उस रियलिटी तक हमें पहुंचना पड़ता है। बेसिकली कोई भी साइकोलॉजिकल जो प्रॉब्लम क्रिएट होती है वो प्रॉब्लम कब क्रिएट होती है, जब हमारा जो परसेप्शन है उस परसेप्शन के अंदर प्रॉब्लम हो। परसेप्चुअल प्रॉब्लम के अंदर क्या होता है, इल्यूजन क्रिएट हो जाता है। इल्यूजन का मतलब क्या है, जो रियलिटी है ही नहीं, हमें उसके अलावा कुछ रियलिटी नजर आने लग जाती है। मतलब जो चीजें हैं ही नहीं वो चीजें हमारे दिमाग के अंदर क्या कर लेती है, घर कर लेती है, हमारे दिमाग के अंदर परसेप्शन बन जाता है, थॉट्स आनी शुरू हो जाती है। तो यहां पर क्या परसेप्चुअल प्रॉब्लम थी, यहां पर एक परसेप्चुअल प्रॉब्लम तो ये थी कि भाई अगर मैंने भगवान की जय नहीं बुलाई, अगर मैं मंदिर में नहीं गया तो भगवान नाराज हो जाएंगे। भाई भगवान क्यों नाराज हो जाएंगे, इसको यहां पर क्या करने की जरूरत है, वैलिडेट करने की जरूरत है, इसको यहां पर तोड़ने की जरूरत है। अगर हम इस थॉट को, ये जो नेगेटिव थॉट है, ये जो ऑब्सेसिव थॉट है, अगर हम इसको यहां पर वैलिडेट नहीं करेंगे, अगर हम इसको यहां पर ब्रेक नहीं करेंगे, तोड़ेंगे नहीं, तो ये थॉट फिर से रिपीट होगा और हमारे दिमाग के अंदर क्या बना देगा, पैटर्न बना देगा, नेगेटिव पैटर्न बना देगा, और वो पैटर्न फिर फ्यूचर में क्या करेगा, हमें परेशान करेगा। तो यहां पर इस थॉट को वैलिडेट करने की जरूरत है कि भाई अगर आप भगवान के मंदिर में नहीं जाते या उनकी जय नहीं बुलाते तो भगवान नाराज हो जाएंगे। भगवान क्यों नाराज हो जाएंगे? आप मंदिर में या फिर आप उनकी जय बुलाते हो और श्रद्धावश बुलाते हो, डर के कारण नहीं बुलाते। और अगर जय बुलाने पर नाराज हो जाते हैं, वो भगवान नहीं है। भगवान आप जय बुलाते हो चाहे नहीं बुलाते, वो तो नेचर की तरह, प्रकृति की तरह है। जैसे एक पेड़ है, वो सबको छांव देता है, चाहे वो पेड़ के बारे में कुछ भी बोले चाहे ना बोले, वो चाहे माने चाहे ना माने, वो सबको छांव देता है। परमात्मा तो कुछ ऐसे ही है जो सबके लिए हर तरह से अवेलेबल है। आप चाहे जय बुलाते हो चाहे ना बुलाते हो, वो तो आप श्रद्धावश बुलाते हो। और ये जो नाराज होने वाला जो बिहेवियर है, ये इंसानों का है। बेसिकली हमारे दिमाग में जब ये आता है कि नहीं मैंने, मैंने कोई गंदगी कर दी या फिर मेरे दिमाग में ये जो नेगेटिव थॉट आ गया या फिर मैंने जय नहीं बुलाई तो परमात्मा मुझसे नाराज हो जाएगा। भाई परमात्मा कभी भी नाराज नहीं होते। बेसिकली आपने यहां पर जो इंसानों की जो डेफिनेशन है, बेसिकली एक इंसान है, जब आप उसको welcome नहीं करते, आप उसको नमस्ते नहीं करते, आप उसका रिगार्ड नहीं करते, तो बेसिकली वो नाराज होता है, ईश्वर नाराज नहीं होते। तो हमने इंसानों की जो परिभाषा है उसी परिभाषा को हमने किस पे लगा दिया, ईश्वर के ऊपर लगा दिया, मतलब जनरलाइज कर दिया। क्योंकि हम पूरे दिन किन से घिरे रहते हैं, इंसानों से घिरे रहते हैं। तो हमने हमारे दिमाग में भी यही सोच लिया कि ईश्वर भी किसकी तरह है, इंसानों की तरह है, परमात्मा भी किसकी तरह है, इंसान की तरह। जबकि वो इंसान की तरह नहीं है, इंसान की क्वालिटीज नहीं है। इंसान के अंदर जो ये गुस्से वाला पार्ट है, जो इंसान के अंदर नाराज होने वाला पार्ट है कि जब आपने उनका welcome नहीं किया तो वो नाराज हो जाएगा और वो आपका कोई नुकसान पहुंचाने के पीछे लग जाएगा। ईश्वर के अंदर ऐसा नहीं है। तो यहां पर ये चीज थोड़ा समझने की है, अच्छे से अंडरस्टैंड करने की है कि अगर आप परमात्मा की जय बुलाते हो चाहे नहीं बुलाते, आप मंदिर जाते हो चाहे नहीं जाते, उससे वो आपसे नाराज नहीं होते। ये एक इंसानों की डेफिनेशन है जो हम यहां पर लगा रहे हैं। ये सब चीजें हम क्या करते हैं, हम श्रद्धावश करते हैं। जैसे हम हमारे पेरेंट्स के प्रति श्रद्धावान होते हैं, उसी तरह से हम इस पूरी होल नेचर, ये पूरी प्रकृति, जो ये पूरा परमात्मा, इसके प्रति क्या श्रद्धावान है कि हमें इतना कुछ दिया, इतना सब कुछ अवेलेबल करवाया, हमारे लिए हवा अवेलेबल करवाई, पानी अवेलेबल करवाया, जो खाने के लिए इतना अच्छा भोजन अवेलेबल करवाया, हमें सारे अनुभव लेने के लिए इतने अच्छे अच्छे सेंसरी ऑर्गन्स दिए, उन सब के लिए हम क्या है, थैंकफुल है। तो उस thanks के कारण हम क्या करते हैं, ईश्वर के आगे झुकते हैं, उनको श्रद्धा के वश हम क्या कर रहे हैं, उनको नमन कर रहे हैं, ना कि किसी डर के कारण हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर नमन कर रहे हैं। तो यहाँ पर इस चीज को समझने की जरूरत है कि ये जो दिमाग में बार बार थॉट आ रहा है, तो यहाँ पर हम अपने आप को एक्सप्लेन करें कि बेसिकली जो इंसानों की परिभाषा है उसको मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर जनरलाइज कर दिया। तो ये जो डिस्प्यूट है ये हमें कंटिन्यूसली अपने आप को एड ऑन करना होता है जब भी हमारे दिमाग में ये ख्याल आता है। तो इन्होंने जो 35 ईयर ओल्ड के जो भाई साहब हैं, इन्होंने क्या किया कि कंटिन्यूसली जब भी इनके दिमाग में इस तरह का थॉट आता है कि मैंने कुछ गलत कर दिया, मैंने कुछ पाप कर दिया, तो ये अपने उस थॉट को वैलिडेट करते, ये उस थॉट को डिस्प्यूट करते, उसको ऑब्जर्व करते कि कहीं मैंने क्या मिस्टेक की है अभी, उस मिस्टेक को ये क्या करते, करेक्ट करते। धीरे धीरे इन्होंने इसको करेक्ट करना स्टार्ट किया और धीरे धीरे इनके अंदर इसका रेस्पॉन्स भी आने लग गया, ये नॉर्मल भी फील करने लगे। और साथ में इन्होंने ये जो एस्केपिज्म स्टार्ट कर दिया था, कि भाई कहीं पर भी अगर इनको मंदिर दिख जाता है या कहीं पर भी इनको फोटो दिख जाती है तो ये उस गली में नहीं जाएंगे। इन्होंने उस गली में जाना शुरू किया, मंदिर में भी जाना शुरू किया। और अगर एक बार अगर इन्होंने किस, किसी भगवान के आगे झुक गए या जय कर दी और दिमाग में अगर थॉट आ रहा है कि नहीं गणेश जी के आगे भी झुकना है, तो इन्होंने गणेश जी के आगे झुकना कैंसिल किया कि नहीं, जब मैं उधर से जाऊंगा या कभी मिलेंगे तो ठीक है, श्रद्धावश झुक गई, ये बात अलग है, लेकिन अभी जो ये ख्याल आ रहा नहीं इसके तहत मैं ये सब चीजें नहीं करूंगा। इससे भगवान नाराज नहीं होने वाले, इससे ईश्वर नाराज नहीं होने वाला, इससे परमात्मा नाराज नहीं होने वाला। तो इन्होंने दो चीजों पे काम किया, एक तो एस्केपिज्म को दूर किया और दूसरा दिमाग में जो भी थॉट्स आ रही थी उन थॉट्स को इन्होंने क्या किया, डिस्प्यूट करना स्टार्ट किया, वैलिडेट करना स्टार्ट किया। और कंटिन्यूअस इन्होंने 8-10 महीने 12 महीने लगातार इसकी प्रैक्टिस की और इस प्रैक्टिस से इन्होंने अपने IBS को पूरी तरीके से ठीक कर लिया, नॉर्मल कर लिया। और करंटली इनका IBS एकदम पूरी तरह से नॉर्मल है, ये एसिम्टोमेटिक है और अपने थॉट्स को बहुत अच्छे से समझने लग गए हैं, जानने लगे हैं, इसके ऊपर काम करने लग गए। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा जो केस है मैं आप लोगों को समर्पित कर रहा हूं, इसको बहुत अच्छे से समझिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। दोस्तों हम लोगों ने जो IBS की जो प्रॉब्लम है, जो एंजाइटी की जो प्रॉब्लम है, जो नेगेटिव थॉट्स की जो प्रॉब्लम है, जो हमारे दिमाग के अंदर कंटिन्यूसली रन करते रहते हैं, जो बेसिकली हमारे दिमाग के अंदर नेगेटिव पैटर्न्स के कारण क्रिएट होते हैं, तो उन पैटर्न्स को हम कैसे चेंज कर सकते हैं, कैसे उनके ऊपर वर्क कर सकते हैं, इसके ऊपर एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा CBT का जो कोर्स है वो हमने लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने अंदर इंस्टॉल करके अपने अंदर लेके उसको पूरी तरह से अपनी IBS को पूरी तरह से हटा सकते हो, अपनी एंजाइटी को पूरी तरह से नॉर्मल करने में बहुत अच्छी हेल्प ले सकते हो, अपनी overthinking, अपनी ओसीडी, इसको पूरी तरह से क्या कर सकते हो, नॉर्मल कर सकते हो। जान सकते हो कि बेसिकली मैं क्या मिस्टेक कर रहा हूँ, क्या गलतियां कर रहा हूँ, जिसके कारण मेरा जो प्रॉब्लम है पिछले 10-15 सालों से ठीक नहीं हो रहा, तो उसको आप बहुत अच्छे से क्या कर सकते हो, समझ सकते हो, अंडरस्टैंड कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।